राजधानी भोपाल की साथ विधान सभाओं में से एक है बैरसिया सीट बैरसिया सीट शिड्यूल कास्ट यानि की अनुसूचित जाती के लिए रिजर्व है बैरसिया सीट के गठन के बाद से अब तक 14 बार चुनाओ हो चुके हैं और सिर्फ दो बार ही कॉंग्रेस जीती है लेकिन इस बार कॉंग्रेस इस सीट को जीतने के लिए कड़ी मशक्कत कर रही है बैरसिया विधान सभा सीट मध्य प्रदेश की विधान सभा में 149 नंबर की सीट है जो भोपाल जिले की ग्रामीर सीट कहलाती है यहां बीजेपी के विष्णु खत्री विधायक है इस सीट का लगभग 99 फीजदी शेतर ग्रामीर है बैरसिया अगर राजनीतिक गड़त देखें तो मध्य प्रदेश गठन के बाद साल 1957 में यहां चुनाव हुए तो कॉंग्रेस ने भगवान सिंको टिकेट दिया वे विजई होकर सदन पहुँचे लेकिन शेतर में हिंदुतु की लहर थी इसके साल 1962 में अखिल भारतिय हिंदु महासभा के भायाल विधायक बने इसके बाद जब जनसंग बनी तो साल 1967 के चुनाव में लक्ष्मी नारायन शर्मा ने जीत हासिल की अगली बार लक्ष्मी नारायन शर्मा का टिकेट कटा और उनकी जगाए 1972 में गौरी शंकर कॉशल ने भारतिय जनसंग से चुनाव लड़ा और वो जीत गए हिंदुत में विचार धारा की जीत का सिलसला यहीं नहीं रुका साल 1977 में जब जनता पार्टी बनी तो गौरी शंकर कॉशल को दोबारा चुनाव में उतारा और वो फिर से जीते इसके बाद भारतिय जनता पार्टी का गठन हुआ और साल 1980 में टिकेट मिला लक्ष्मी नारायन शर्मा को इसके बाद लक्ष्मी नारायन शर्मा ने लगातार 1993 तक यानी चार बार विधाई की भाजपा को जिताई साल 1998 में कॉंग्रेस की जीत का सूखा खतम हुआ और जोधा राम गुर्जर जीत कर विधायक बने उनकी ये जीत पिछडा वर्ग के वोटो के संगठित होनी से हुई थी तो भाजपा ने जब सीन बदलते देखा तो साल 2003 में ठाकुर पृत्याशी भक्तपाल सिंग को मैदान में उतार दिया जोकि पिछडा वर्ग पर अच्छी घासी पकड़ रखते थे जबकि कॉंग्रेस ने इस बार ब्रामण को टीकिट दिया था और पढ़ नाम भक्तिपाल सिंग जीत गए साल 2008 में सीट रिजर्व हो गई और भाजपा ने आरच्छितवर के ब्रह्मानंद रतनाकर को पहली बार पृत्याशी बनाया उन्होंने कॉंग्रेस की हीरा लाल को 23,066 वोटों से हराया इसके बाद भी 2013 में भाजपा ने विश्नु खत्री को मौका दिया खत्री कॉंग्रेस के महेश रतनाकर को 29,304 वोटों से हरा कर विधान सबब पहुँच गए बीजेपी ने फिर 2018 में विश्नु खत्री को ही पृत्याशी बनाया कॉंग्रेस ने महिला पृत्याशी जैश्री किरण को मैदान में उतारा लेकिन इसमें भी कॉंग्रेस सफल नहीं हो सकी विश्नु खत्री ने जैश्री हरी किरण को 13,789 वोटों से हरा दिया ग्रामीन शेत्र के हालात खराब होने के बाब जूद यहां से बीजेपी का विधायक लंबे समय से जीतता आ रहा है माना जा रहा है कि बीजेपी के हिंदुत के आगे कॉंग्रेस का हर दाव फेल साबित हो रहा है लेकिन इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी में है कॉंग्रेस की ओर से दिगविजे सिंग के बेटे जैवर्दन सिंग ने बेरसिया छेत्र की कमान सभाली है लगातार शेत्र में बैटके कर कॉंग्रेस नेताओं कारिकरताओं को एक्टिव करते देखे जाते हैं कॉंग्रेस से दुबारा जैश्री हरीकरण तैयारी में हैं तो वहीं राम भाई मेहर भी चुनावी मैदान में उतरनी की तैयारी कर रहे हैं बेरसिया में मतदाता की बात करें तो इस सीट पर कुल मतदाता लगभग 3 लाग है बेरसिया मिधान सबस सीट दलित बाहूले सीट है शिड्यूल कास्ट और शिड्यूल ट्राइब मिलाकर 50,000 से जादा वोटर्स है इसके बाद सबसे बड़ी संख्या करीब 35,000 गुर्जरों की है वहीं तीसरे नंबर पर मीडाओं की संख्या करीब 25,000 है इसके अलाबर राचपूत 15,000 से अधिक तो कुश्वा भी 10,000 है करीब 7,000 ब्राम्मन है और सबसे कम मुस्लिम मतदाता है यहां कल 270 मतदान केंदर पर वोटिंग होती है अभी भोपाल जिला पंचायत अध्यक्ष और बैरसिया जनपत अध्यक्ष दोनों ही गुर्जर है इस सीट के पास जंगल का बड़ा एरिया है जहां इंडेस्ट्री क्लस्टर बनानी की घोशना कर दी गई है टूरिज्म के हिसाब से वेरसिया की तरावली वाली माता और जगदीशपुर एक बड़ा पड़ेटन छेत्र है खास बात यह है कि यहां नवावो का शाशन भी रहा है विदीशा और गुना के लिए यहीं से सफर होता है इस पिये यहां व्यापार भी बढ़ रहा है पानी की भी बड़ी समस्या बनी हुई है घर घर नल से जल की योजना जमीन पर नहीं उतर पाई है ग्रामीर पानी की समस्या से भी जूज रहे है